दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ चीको खाने के नुकसान क्या होते हैं तो देखिए दोस्तों बिल्कुल आलो की तरहा दिखने वाला चीको एक मीठा और बड़ा ही टेस्टी फल है यह तो अब जानते ही होंगे और चीको को अंग्रेजी मीना सैपोडिला कहते हैं जिसे हम हिंदी में सपोटा भी कहते हैं यह गोल आकार का होता है इस मेना दोस्तों उपरी परत में छिलका होता है जिसे छिलकर खाया जाता है और अंदर बहुत ही मीठा सा पल्प होता है जिसके अंदर बीज यानि की सीड्स भी होते हैं और मैं आपको बितादू सपोर्टे मेना कैल्शियम, लहा, मेगनीशियम के साथ यह फॉसफोरस, पोटाशियम, सोडियम, जस्ता और विटामिन B6 के साथ फॉलेट, फाइबर, वि शक्ताओं को पूरा करता है, और यह हमारे स्वस्त बालवत पचा के साथ ही हमारे हल्प के लिए भी बहुत ही जियदा फाइदे मन हैं, और यह आसानी से पशने वाला फल भी हैं, जिसमें शुगर की मातरा अधिक होती हैं, इतना ही नहीं, चीको ना कुश रोक, स्थितियो के चोखिम को कम करता है, जसके बाल सफेद होना रुखता है, बालों को चिकना और सती मलायम बनाता है, आपके शरीर में उज़ा को बढ़ावा देता है, और हडियों के लिए भी यह फल बहुत ही जिदर हल्दी होता है, साथी चीको जो है ना रख्तचाप को नियंतरित भी करता है, सर्दी और खांसी को भी चीक करता है, लेकिन इसको खानी से पहले इसके नुकसानों के बारे में भी जाना बहुत ज़रूरी है, हाँ देखें दोस्तों, पूरी तरह से पकेवे चीको खानी से ऐसे तो कुछ दुश प्रभावयन के साइड एफेक्ट देखनी को नह ही मिलते हैं, हाँ अगर कच्छा चीको या फिर ठीक से ना पका हुआ चीको का सीवन किया जाए ना दोस्तों, तो चीको के नुकसानों का आपको सामना करना पर सकता है, या फिर अगर आप पका हुआ जो है चीको खाते भी हैं कुछ हेल्थ कंडिशन्स में, तो इसे खाना आपको रुखना चोहिए, तक कि आपको प्रॉब्लम्स ना हो, वो कौन सी प्रॉब्लम में आपको चीको का सीवन नहीं करना है, या फिर सीमित मातरा में करना चोहिए, चलिए डीटेल में जान लेते हैं, तो देखिए दोस्तों, कच्छा चीको फल खानी से ना मूँ का इसके पीछे इसमें मौचल लाटेक्स और टैनिन की अधिक मातरा के वजह से होता है, और ना मैं आपको पिता दू, मूँ में अलसर की वजह भी बन सकती हैं, इसकी वजह से आपके मूँ में ना अलसर हो सकता है, इसलिए अधिक मातरा में चीको खानी से आप बच्छी, आसे ने दोस्तों को दूसरी प्राबलम्स होंगी, इसलिए आपको चीको मत खाएं, पका हुआ चीको खायेगा, और हाँ अगर आप ज़रूर से स्यदा चीको को सीवन करते हैं ने दोस्तों, तो इसमें माचुद लाटेक्स और टैनिन की अधिक्ता के वजह से ना आपको ग चीको कहने से बचे नहीं तो गली की प्रबलम्स बरसती हैं, और हाँ चीको के पीसे हुए बीचों का सीवन करने से ना होता यह है कि पेट में दर्थ होता है, डाइरिया भी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों इसमें सापोटन और सापोटन और केमिकल मौजुद होते हैं, इसलिए कोई भी अच्छी चीज को बहुत से दमात्रा में खाना भी आपके सिहत पर बुड़ा साथ डाल सकता है, तो इसलिए कोई भी चीज खाने के टाइम पर आप थड़ा समहल कर रहे हैं, और ना अगर आप चीको के ज़रूर सेदा सेवन करते हैं ना दोस्तों, तो इस आपके शरी का ब्लड शुगा लेवल भी बढ़ सकता है, हाँ बलकुल, इसलिए डाइबिटीज रुगियों को चीको जो है कम खाने के सला दी चाती हैं, अगर आप डाइबिटीज मरीज हैं, तो अपने डाइट में सिमित मात्रा में चीको को शामल करें, हो सके तो कभी कब बार खाएं, ठीक है, और चीको खाने का एक नुकसान ये भी है कि दोस्तों इसके ज़्यादा सिवन करने से न, व्यक्ति का वजन अच्छानक से बढ़ने लगता है, हाला कि ऐसे लोगों के लिए तो फाइदे मन्द हैं, जो अपने वजन को बढ़ाना चाहते हैं, अधिक मातरा में से वन करने से बचें, और अगर आप जो अपने वजन बढ़ाना चाहते हैं, तो आप जिएदा मातरा में जो ये चीको को खा सकते हैं, और हाँ, चीको की तासीर ना थंडी होती है, इसलिए अगर छोटे बच्छे सर्दियों के मौसम में इसके जिएदा से सेवन करते हैं, तो ऐसा कनी से ना उनके गले में खराश की समस्या हो सकती है, उन्हें सांस लिनी में दिकत की समस्या या फिर सर्दी की समस्या भी पैदा हो सकती हैं, इसलिए बहुत चोटे बच्छों को बहुत जिदा मातरा में चीको मत खिलाएं, और हाँ दोस्तों, जब मातरा में जो है अगर आप चीकू का सेवन करते हैं तो सकिन ऐलर्जी हूं बलकि दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिने कुछ फ्रूट्स की वजहाँ से ऐलर्जी होती है तो ऐसे में जिन को चीकू काने से ऐलर्जी होती है तो ऐसे में वो उसका ना-धि Stock में या फिर जरूरी से जिएदा सेवन करते हैं न उनके सकिन में खुझली का कारण यह बन सकता है और सकिन पर राश्यस भी आ सकते हैं तो बहतर है कि दोस्तों अगर आपको पहले से ही चीकू खाने से एलर्जी हो स्किन अलर्जी तो इसे खानी से बजें ठीक है तो चलिए अ बशिकन के अबाद चिकु का लीजे या फिर दोपहर में या शाम या रात में भी आप चिकु को कह सकते हैं। कभी भी आप खा सकते हैं चीकू इसका कोई निश्चिट समय नहीं है और पूरे दिन में दोस्तों अगर हम बात करें आपको कितने चीकू खाना चोहिए तो देखे आपको पूरे दिन में 2-3 चीकू का ही सेवन करना चाहिए इससे अधिक माता में चीकू का सेवन आपके स्वास्त के लिए बिलकुल भी सही नहीं होता है साथ ही इसका बीच भी स्वास्त के लिए जिदा अच्छा नहीं होता है इसी लिए बच्चों को चीकू के बीजों से दूर रखिए और उम्मीद करते हैं कि दोस्तों इस वीडियो के ज़री आपको चीकू खाने के नुकसानों के बारे में जानकारी मिल गई होगी तो बस कच्छी फल का सेवन करने से मचें इसके लावा अगर किसी को कोई गंभी रोग या फिर समस्या हो तो कोई भी फ्रूट हो या फिर विजिटेबल हो तो उससे पहले न दोस्तों आप अपनी प्रॉब्लम से रिलेटेड डॉक्टर को जो है पूछ लीज़े कि क्या आप चीकू खा सकते हैं या फिर नहीं खा सकते हैं अगर डॉक्टर कहें कि खा सकते हैं तो ही खाएगा ताकि दोस्तों आप नुकसान होने से बस सकें तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो में मलते हैं एक और जबर्दस जानकारी को लेकर तब तक के लिए बाई